हेलो गाइस, मैं मेकअप आर्टिस्ट और मैं आज आपको एक ब्राइडल लुक करने जा रही हूँ यहाँ पर, जो कि आप देख रहे हो, मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। ये मैंने डार्क कलर का कंसीलर लिया है, जहाँ मुझे ज़रूरत थी आप वहीं लगाइए। मैंने जहाँ जहाँ मुझे लग रहा था वहाँ मैं लगा चुकी हूँ। Then मैं उसके बाद मैं यहाँ पर फाउंडेशन जो हमारी स्किन के अकॉर्डिंग है मैं वही बना रही हूँ। हमारी क्लाइंट को थोड़ा सा एक टोन थोड़ा फेयर चाहिए था तो हम थोड़ा फेयर कर रहे हैं, एक टोन हल्का सा। आप जो भी आपका कस्टमर आपका डिमांड करता है आप उसी अकॉर्डिंग आप काम कीजिए, जो कि आपका कस्टमर जो कहता है आपको कि मुझे इस टोन में काम करना है या फिर आपको ऐसा चाहिए, है ना। ये मैंने एक टोन थोड़ा सा फेयर करा था, then मैं इसको कंटोर वगैरह करूँगी तो इसको क्या होगा, वो अपने स्किन में आ जाएगा वो अपना, जो कि आप देख रहे हो। फिर मैंने यहाँ पर लिक्विड ब्लशर लगाया। लिक्विड ब्लशर आपका इस बहुत अच्छा है, बहुत एक डेढ़ घंटे में बहुत अच्छे से उभर के दिखता है। फिर मैं यहाँ पर आई मेकअप करने जा रही हूँ। आई मेकअप मैंने थोड़ा सा डार्क मरून लिया था, मैंने डार्क मरून मैंने इनर कॉर्नर में लगाया था बहुत अच्छे से। इनर कॉर्नर में लगाने से क्या होता है, वो बाद में बहुत इन्हेंस होकर बहुत दिखता है, बहुत ईजीली अच्छे से दिखता है आपको कि आपने कहाँ कहाँ कैसे कैसे ब्लेंड कर रखा है, जो कि मैं बिल्कुल इनर कॉर्नर में बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। जैसे कि आप देख रहे हो आई मेकअप में कहीं के बहुत पैची हो जाता है, बहुत मैं यहाँ पर कट क्रीज कर रही हूँ, बहुत अच्छे से देखना आप लोग कैसे कर रही हूँ मैं, आप लोग बहुत ईजी है कट क्रीज करना। ये मैंने इनर कॉर्नर में फिर थोड़ा डार्क ब्राउन कलर लिया है मैंने, डार्क ब्राउन कलर लेके फिर मैं उसके बाद मैंने कंसीलर लगाया। Then मैं कंसीलर को देख के मैं क्लाइंट को, आप बहुत ईजी तरीका होता है ये ऊपर देखने के लिए बोलो क्लाइंट को कि आप ऊपर देखिए, ये ऑटोमेटिकली कट होके आपको दिख जाएगा ये ईजीली। फिर मैंने सेम जो मैंने ऊपर जो लगाया था मैंने आई शेडो, वही सेम मैं लो लैश के नीचे अच्छे से ब्लेंड करूँगी उसको। जो हमारा आई शेडो है वो जो आप सेम क्वांटिटी में लेके चलते हैं उसको, तो क्या होता है वो आइज़ बहुत सुंदर दिखती है गाइज़, बहुत ही सुंदर दिखती है। मतलब इतना ईजीली दिखता है, सब चीज़ें ब्लेंड आके आपके एक एक शेडो दिखते हैं आप उसमें ना कि आप क्या क्या आपने शेड उसमें मिक्स करे, क्या क्या मर्ज करे इसमें, बहुत अच्छा इनहेंस होके आता है। और ये मैं लाइनर लगाने जा रही हूँ। लाइनर भी देख रहे हो आप मैं कैसे लगाई, ये जो मैंने कट क्रीज करी है आपको दिख रहा होगा कितनी फिनिशिंग है, कितनी जल्दी हो गई है ये, कोई इसमें मतलब जल्दी नहीं दिखाया गया है। ये आपको कट क्रीज बहुत अच्छे से दिखाई ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और मोटा वाला स्पार्कल लगाते तो बहुत केयरफुल होकर लगाना है, नहीं तो उसमें भी पैचीनेस पड़ जाती है। फिर मैं then यहाँ पर मैं eyebrow pen eyebrow pencil fill करने जा रही हूँ मैं, जो कि आप देख रहे हो बहुत लाइट है आईब्रोज हमारे क्लाइंट की, तो मैं उसी लाइट ही करूँगी। मैं जब किसी की डार्क हो तो उसको बिल्कुल एकदम डार्क नहीं करना, लाइट है तो लाइट के हिसाब से ही चलना है, कभी भी ओवर नहीं करना ताकि अलग से एकदम फेस दिखे, बिल्कुल ही अलग दिख रहा है कि हाँ भाई हमारी हमारा फेस अलग है और हमारी आईब्रोज बहुत अलग जा रही है। बट हम अपने इसके क्लाइंट के अकॉर्डिंग रखेंगे और जो हमें जितनी नीड है हम लोग बस उतना ही करेंगे। Then मेरा ये हो चुका है, मैंने आईब्रो पेंसिल से ये मेरे को हाइड करना था तो मैं कर चुकी, इनर कॉर्नर में बहुत अच्छे से लगाया। ये देखिए मेरे आईब्रो एकदम हाइड हो चुकी है, देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग है, ये भी एक एक चीज़ बहुत उभर के दिख रही है आपको। कॉर्नर में देखो ये मैंने हाईलाइटर लगाया है, ये मैं मैक का यूज़ कर रही हूँ। मैक का मुझे बहुत पसंद है, बहुत बहुत फ्लोलेस है, बहुत अच्छा है, बहुत माइल्ड है और इतना अच्छा दिखता है ये लगने के बाद जब आप फिक्सिंग वगैरह करते हो गाइज़। Then ये लिपस्टिक है मेरा, लिपस्टिक के बाद मैं आपको फाइनल एक लुक दिखाने जा रही हूँ गाइज़। वो लुक मुझे ज़रूर बताना कि कैसा लगा है। मैंने इसमें थोड़ा कुछ चेंज करा है और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैं मैंने मांग टीके में मैंने क्या चेंज किया है।
ये देखिए गाइज़ ये मेरा फाइनल लुक है और ये मैंने माथा पट्टी का मैंने कुछ थोड़ा चेंज किया है तो आप ज़रूर मुझे देख के बताइए हमारी ब्राइड कैसी लग रही है। और ये मेरा फाइनल लुक है। ये हमारा फाइनल लुक था। Thank you so much guys, आप मुझे सपोर्ट करते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए।